हिंदू पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि यानी इस बार 17 दिसंबर रविवार को विवाह पंचमी मनाई जाएगी। इस दिन भगवान श्री राम और मां जानकी का विवाह हुआ था। धार्मिक मान्यता है कि विवाह पंचमी पर भगवान श्री राम और मां जानकी की पूजा अर्चना करने से साधक को सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है, साथ ही घर में सुख समृद्धि एवं खुशहाली आती है। अगर आप भी अपने जीवन में व्याप्त सभी प्रकार के दुख और संकट से छुटकारा पाना चाहते हैं तो विवाह पंचमी के दिन कुछ धार्मिक उपाय ज्योतिषाचार्य और पंडित बताते हैं जो आपके लिए बेहद ही लाभकारी साबित होंगे। आपको क्या उपाय करने हैं, चलिए हम बता देते हैं। अगर आपका विवाह नहीं हो रहा और आपको शीघ्र विवाह करना है तो ज्योतिषाचार्य और पंडित बताते हैं कि जिन लोगों के विवाह में बाधाएं आ रही हो या फिर देरी हो रही हो, उन्हें विवाह पंचमी के दिन व्रत रखना चाहिए और विधि विधान के साथ भगवान राम और माता सीता का पूजन करना चाहिए। इसी के साथ प्रभु श्री राम और माता सीता का विवाह संपन्न करवाना चाहिए। पूजन संपन्न होने के बाद भगवान से अपनी मनोकामना पूर्ण होने की विनती करनी चाहिए। मान्यता है कि इससे शीघ्र विवाह के योग बनते हैं, साथ ही योग्य जीवन साथी भी मिलता है एवं विवाह में आ रही अड़चने दूर हो जाती हैं। इस दिन आपको भगवान राम की आराधना करनी है, साथ ही सीता माँ की भी आराधना करनी है। इससे आपकी विवाह में हो रही देरी जल्दी ही खत्म हो जाएगी। जीवन में आएगी सकारात्मकता। अगर आप जीवन में सकारात्मकता चाहते हैं तो शास्त्रों के अनुसार मार्गशीर्ष की पंचमी को ही गोस्वामी तुलसीदास जी ने अति दिव्य ग्रंथ रामचरितमानस पूर्ण की थी। साथ ही राम जी और सीता जी का विवाह भी इसी दिन हुआ था। इसलिए विवाह पंचमी के दिन रामचरितमानस का पाठ करना बेहद फलदायी होता है। ये बेहद ही शुभ माना जाता है। रामचरितमानस का पाठ करने से जीवन में सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और मन शांत रहता है। कभी भी आपको दुख नहीं आएंगे अगर आप विवाह पंचमी के दिन ये काम करते हैं तो। जैसे जिनके वैवाहिक जीवन में संतान या परिवार से संबंधित कोई भी समस्या है, वे इस दिन श्री राम और सीता माँ का पूजन करके श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इससे जरूर ही आपको लाभ मिलेगा। आपको vivah panchami के दिन भगवान श्री राम का विधिवत पूजन और सांकेतिक रूप से या उत्सव से विवाह कराना है मां सीता से। इससे आपके जीवन में आ रहे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे, सांसारिक कलेश खत्म होगी। इस दिन जानकी मंगल का पाठ अत्यंत फलदायी माना जाता है। अगर आप अपने वैवाहिक जीवन में मिठास चाहते हैं तो आपको vivah panchami के दिन ये छोटा सा काम करना है। भगवान राम और माता सीता का मन में ध्यान करें, तुलसी की माला से यथाशक्ति इस मंत्र का जरूर जाप करें। ये मंत्र बेहद ही सरल है, ओम जानकी बल्लभाय नमः। आपको इस मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र एक और बार बोल के बता देती हूँ, ओम जानकी बल्लभाय नमः। इसमें से किसी भी एक दोहे का आपको जप करना बेहद ही लाभकारी साबित होगा और इससे आपके वैवाहिक जीवन में खुशहाली आएगी। अगर आप ग्रह दोष से परेशान हैं और ग्रह दोष से मुक्ति चाहते हैं तो इस दिन लाल कलम से 108 बार श्री राम का नाम किताब पर लिखें या अनार की कलम से अष्टगंध की शाही बनाकर भोजपत्र पर अंकित करें ताकि अनिष्ट ग्रहों की पीड़ा भी सरलता से दूर हो जाए। राम नाम लिखने से शनि, राहु, केतु की पीड़ा से भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपको बता दें कि vivah panchami के दिन कोई भी शुभ कार्य या विवाह नहीं किया जाता, इसलिए भी आपको भूलकर इस दिन विवाह नहीं करना है। लेकिन vivah panchami के दिन आपको विधि पूर्वक राम जी और सीता जी का विवाह जरूर कराना है। अगर आप ये नहीं करा रहे तो आपको इस दिन राम जी और सीता माँ की विधि पूर्वक पूजा जरूर करनी है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।